अग्निपथ मुद्दे पर अब सेना को आगे कर दिया गया है। स्पष्ट कर दिया गया है कि इसे वापस नहीं लिया जाएगा। देश भर में युवा जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं उसे उखाड़ने की वैसी ही कोशिश हो चुकी है जैसी किसानों के साथ हुई थी। दोनों के साथ एक जैसा व्यवहार किया गया है, मतलब दोनों को ही बरगलाया गया है। ये नौजवान भी आखिर इन्हीं किसानों के बच्चे हैं। खुला बोला जाए तो अब ठेके पर भर्ती होगी। सुख सुविधाएं सब निरस्त, पेंशन बंद। इन्हीं के पैसे जो इन्हें चार साल में मिलेंगे उसमें से काट कर इन्हें लौटा दिए जाएंगे। एक डिबेट में एक बच्चे ने प्रश्न किया, विधायक सांसद केवल पाँच साल के लिए चुने जाते हैं, ये सब भी अपनी पेंशन छोड़े, जो भत्ते मिलते हैं बंद किए जाए। इनके बच्चे बिना कुछ किए बीसीसीआई में बैठाल दिए गए। केवल हम गरीबों के साथ ये अन्याय किया जा रहा है। पिछले पाँच वर्षों में हमने कई लड़ाइयाँ देखी है, सभी में इलेक्ट्रॉनिक प्रयोग जमकर हुआ है। रूस व यूक्रेन युद्ध में भी इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर अभी भी जारी है। देखने वाली बात यह है कि इन वार्स में थल सेना का इस्तेमाल बहुत कम हुआ है। शायद ये सब देख सरकार अपनी थल सेना कम करना चाहती है, लेकिन ये एक बहुत बड़ा ब्लंडर होगा। हमारा देश एक बहुत बड़ा देश है, चारों ओर बाउंड्रियों से घिरा है। हमें दूसरे देशों की नकल नहीं करनी चाहिए। हमें अपनी जरूरतों के हिसाब से चलना चाहिए। हमारी ऐसी सोच तब होनी चाहिए जब हम ईलेक्ट्रोन प्रौद्योगिकी में अपने बल पर प्रोडक्शन कर सकें। आज जो देश इलेक्ट्रोनिकी का प्रयोग कर रहे हैं उनकी आबादी लाखों में या कुछ करोड़ में है। उनके पास इतनी आबादी है ही नहीं कि वो अपनी पैदल सेना खड़ी कर सकें। रामायण व महाभारत से सबक लिया जा सकता है, पैदल सेना भारत के लिए एसेट है। प्राइवेटाइजेशन करो लेकिन सत्ता के लिए नहीं। जब सब कुछ पूंजीपतियों को बेच दोगे तो फिर सरकार क्या करेगी? सत्ता का ये काम भी ठेके पर कराया जा सकता है। हिंदुस्तान जैसी बड़ी आबादी पर शासन करना और फिर विभिन्नता में एकता बनाए रखना प्राइवेटाइजेशन में संभव नहीं हो सकता। ऐसा करने से भारत में अमीर व गरीब की खाई के साथ विभिन्न जातियों में वैमनस्य और बढ़ जाएगा। ऊंची जातियों व तथाकथित निम्न जातियों में खाई हमें अपने पुराने इतिहास की ओर खींच ले जाएगी। ये भारत के लिए कतई उचित नहीं होगा। बेहतर होगा अगर निर्णय वार्ता के द्वारा लिए जाएं, तभी भारत स्वस्थ व मजबूत होगा।